नमस्कार बच्चों, स्वागत करता हूं आप सबको। तो यहाँ पे इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं विलयन, निलंबन और कोलाइड में क्या अंतर होता है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न होता है, ये प्रश्न बार बार एग्जाम में पूछा जाता है। तो बच्चे इसको कंफ्यूज कर जाते हैं कि विलयन और निलंबन, कोलाइड इसमें क्या अंतर है, इसको आपको लिखना होता है। तो लिखने में वो लोग कंफ्यूज कर जाते हैं। तो हम क्या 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 पॉइंट लिखेंगे इस प्रश्न अगर ऐसा आ गया, सो विलयन और निलंबन और कोलाइड का अंतर आपको बताना होगा, तो आप किस प्रकार से बताएंगे। तो पहला पॉइंट हम देखते हैं। पहला पॉइंट क्या है हमारा, यह एक समांगी मिश्रण है। कौन सा? ये विलयन, ओके, solution जो है समांगी मिश्रण है। दूसरा क्या है, निलंबन क्या है, ये विषमांगी मिश्रण है। तो पहले आपको लिखना है समांगी है या विषमांगी है। उसके बाद कोलाइड क्या है, यह समांगी दिखाई देता है परंतु विषमांगी मिश्रण है। तो ये कोलाइड जो है समांगी जैसा दिखाई देता है लेकिन ये क्या है, विषमांगी मिश्रण है। तो पहले आपको पता चला, पहला पॉइंट हमने क्या लिखा, पहला पॉइंट में विलयन जो है समांगी मिश्रण है, विलयन क्या है, समांगी मिश्रण है, और ये निलंबन क्या है, विषमांगी मिश्रण है, और कोलाइड भी विषमांगी मिश्रण है। पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट क्या है, ये विलेय के कण, मतलब ये जो विलयन में क्या है, विलेय का कणों का आकार अत्यंत छोटा होता है, बहुत छोटा होता है। अगर हम नैनोमीटर में इसका बात करेंगे तो वन नैनोमीटर से भी छोटा होता है। सो ये ध्यान रखिए, इसलिए इसको, इसलिए आंख से नहीं देख देखा जा सकता, यह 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 तक कि शक्तिशाली माइक्रोस्कोप द्वारा भी नहीं देखा जा सकते। तो इसका जो विलेय है, विलेय मतलब किसको बोलते हैं, जब कोई एक विलयन होता है, विलयन में क्या होता है, एक विलेय होता है, एक विलेयक होता है, ठीक है ना। सो जिसमें घुलना मतलब एक सोल्यूट और एक सॉल्वेंट होता है, ओके। सो वो चीज बोला गया है यहाँ पे, एक विलायक होता है, एक विलेय होता है। तो विलेय का जो कण होता है बहुत ही छोटा होता है। अब इसमें क्या होता है, विलेय के कणों का आकार बहुत बड़ा होता है, मतलब 100 नैनोमीटर। या देखिए यहाँ पे एक नैनोमीटर था और इसमें 100 नैनोमीटर है, ठीक है। दूसरा इसमें क्या होता है, ये कोलाइड में क्या होगा, जो विलेय का जो कण है ये विलयन से बड़ा लेकिन suspension से छोटा होता है, ठीक है, निलंबन से छोटा होता है। मतलब विलेय के कणों से बड़ा, ओके, विलेय के कणों से बड़ा लेकिन ये निलंबन के कणों से छोटा होता है। तो ये कण व्यास में एक नैनोमीटर से 100 नैनोमीटर के बीच में होता है, ठीक है। ये कितना होता था, एक नैनोमीटर, और ये 100 नैनोमीटर। लेकिन ये कोलाइड जो है, जो कोलाइड होगा आपका, कोलाइड क्या होगा, एक से 100 के बीच में होता है नैनोमीटर, ओके। वन नैनोमीटर का मतलब क्या होता है, ten to the power ten to the power minus nine, ठीक है, मीटर। सो ये दूसरा पॉइंट हो गया। तो तीसरा पॉइंट क्या है, यह फिल्टर पेपर से गुजर जाती है। तो फिल्टर पेपर से हम इसको अलग नहीं कर सकते, फिल्टर पेपर के से चला जाता है, इसका जो विलेय का जो कण है फिल्टर पेपर से बीच में से चला जाएगा। तीन नंबर यह है, यह फिल्टर पेपर से नहीं गुजरता, मतलब ये फिल्टर पेपर से नहीं गुजरता है, उसका जो कण जो है, मतलब विलेय का जो कण है वो फिल्टर पेपर में रुक जाता है, ये फिल्टर पेपर से गुजर जाता है। तो मतलब ये फिल्टर पेपर से हम इसको अलग नहीं कर सकते, मतलब पूरा का पूरा जो कोलाइड है फिल्टर पेपर से पार होके चला जाता है। ओके, दूसरा क्या, चौथा नंबर पॉइंट में हम क्या देखेंगे, यह स्थायी है। यह क्या है, स्थायी है। ओके, ये क्या है, अस्थायी है, और ये क्या है, स्थायी है। तो ये स्थायी है या अस्थायी है, इसका क्या क्या मतलब है? स्थायी मतलब आप विलयन को जितना देर भी बर्तन में रख दीजिए या कहीं पे रख दीजिए, उसका जो कण जो है नीचे जाके नहीं बैठता, ठीक है, उसका कण जो है नीचे जाके नहीं बैठता। लेकिन ये निलंबन में क्या हो जाएगा, इसके कण कुछ समय बाद तली पर जमा हो जाते हैं, तली पर जाके जमा हो जाते हैं, नीचे में जाके जमा हो जाते हैं। छानन विधि द्वारा इसके कणों को मिश्रण से अलग किया जा सकता है। फिर छानन विधि जो भौतिक विधि है उससे हम इसको अलग कर सकते हैं। इसमें क्या है, छानन विधि से जो कण है उसको अलग नहीं कर सकते हैं। उसी तरह से अगर हम बात करते हैं कोलाइड में, इसके विलेय पृथक नहीं होते, इसलिए छानन विधि द्वारा विलेय के कणों को पृथक नहीं किया जाता है, पृथक नहीं होता, इसलिए ये स्थायी है, ठीक है, ये याद रखना है। पहला भी स्थायी है, दूसरा अस्थायी और तीसरा भी स्थायी, मतलब कोलाइड जो है स्थायी है। उसके बाद पांच नंबर पॉइंट में क्या लिखेंगे, इसमें प्रकाश का प्रकीर्णन नहीं होता, मतलब टिंडल प्रभाव। ओके, इसको क्या बोला जाता है, टिंडल प्रभाव इसमें नहीं होता। लेकिन इसमें क्या होता है, दूसरा निलंबन में क्या होता है, इसके प्रकाश का प्रकीर्ण होता है परंतु यह टिंडल प्रभाव नहीं दिखाता, मतलब प्रकाश का रास्ता दिखाई देता है लेकिन ये टिंडल प्रभाव नहीं दर्शाता है। ओके, लेकिन कोलाइड जो पार्टिकल्स जो है, कोलाइड पार्टिकल क्या करते हैं, कोलाइडल जो solution होते हैं ये क्या करते हैं, टिंडल प्रभाव उत्पन्न करते हैं। तो याद रखेंगे ये चीज है ना, इनमें प्रकाश का प्रकीर्णन होता है तथा यह टिंडल प्रभाव उत्पन्न करता है। तो ये पांच पॉइंट आपको लिखना है। देखिए ये बहुत ही आ, आपको ये अगर आप याद करोगे तो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा होगा, क्योंकि एक ही उसमें आपको तीनों का चीज़ का मिल जाएगा, तीनों का तीनों का गुण धर्म आपको पता चल जाएगा और इसको इस तरह से लिखना है। एग्जाम में आएगा तो इसी प्रकार से आप कॉलम बना के आपको लिखना है, ठीक है। सो आशा करता हूँ ये नील विलयन, निलंबन और कोलाइड जो है उसका आपको समझ में आया होगा क्या क्या लिखेंगे आप, ठीक है। सो उसके बाद हम दूसरा प्रश्न को भी, दूसरा प्रश्न जो है, एक संतृप्त विलयन बनाने के लिए 36 ग्राम सोडियम क्लोराइड को 100 ग्राम जल में दो सौ तिरानबे केल्विन पर घोला जाता है। इस तापमान पर इसकी सांद्रता प्राप्त करें। सांद्रता मतलब कंसंट्रेशन आपको निकालना है। सो सांद्रता का फॉर्मूला मैंने एक वीडियो में आपको बताया था, अगर उसको नहीं देखा है तो आप उसको देख लीजिएगा। सो यहाँ पे पहले तो हम देखना पड़ेगा विलेय पदार्थ का द्रव्यमान। ओके, विलेय पदार्थ क्या है, जो चीज घुल जाता है, जो चीज हम डाल रहे हैं उसको हम विलेय पदार्थ बोलते हैं। सो विलेय पदार्थ क्या है यहाँ पे, ओके, कितना है, 36 ग्राम सोडियम क्लोराइड है। सो ये विलेय पदार्थ है क्योंकि यही चीज घुल रहा है, ये जो है आपका क्या है, सोडियम घुल रहा है, तो विलेय पदार्थ क्या है, विलेय पदार्थ का द्रव्यमान कितना दिया है, 36 ग्राम। उसी तरह से विलायक, जो विलायक जो है, विलायक मतलब जल किसमें घुल रहा है, जल में घुल रहा है, तो जल का द्रव्यमान 100 ग्राम, ठीक है। उसके बाद विलयन का द्रव्यमान निकालना है, उसके बाद solution का, विलयन का द्रव्यमान। विलयन में क्या होता है, अगर हम विलयन का बात करते हैं, विलयन मतलब, विलयन का मतलब क्या हो जाता है, विलयन का मतलब विलेय प्लस विलायक, ओके, विलेय प्लस विलायक, अगर हम दो को जोड़ देते हैं विलेय प्लस विलायक, तो इसको हम बोलते हैं विलयन, ओके, solution बन जाता है। तो अब विलेय का द्रव्यमान क्या हुआ? विलेय का द्रव्यमान प्लस विलायक का द्रव्यमान, सो 36 प्लस 100 तो क्या हुआ? 136 हो गया, 136 ग्राम। और विलयन की सांद्रता क्या है? सांद्रता का फॉर्मूला क्या है? विलेय का द्रव्यमान लिखना है आपको, ये फॉर्मूला याद रखना है। विलेय का द्रव्यमान, विलेय का द्रव्यमान कितना है और विलयन का द्रव्यमान, विलेय का द्रव्यमान और विलयन का द्रव्यमान। तो विलेय कितना है? 36 था, ओके, विलेय कितना था? 36 था, और विलयन कितना बनाया हमने? 136, तो 136 इंटू हंड्रेड। जब भी हमको कंसंट्रेशन निकालना है तो इंटू हंड्रेड करना है, तो इसको कैलकुलेशन करने से कितना मिलेगा? 26 पॉइंट कितना मिल जाएगा आपका? 26.4 मिल जाएगा, ठीक है। सो आपका विलयन का सांद्रता क्या हो जाएगा? सांद्रता मतलब कॉन्सेंट्रेशन हो जाएगा 26.4%, ठीक है। तो इसको, इस प्रश्न को इस तरह से करेंगे। तो ये प्रश्न आ सकता है एग्जाम में, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो आप इसको अपने कॉपी में लिख लेंगे। तो कैसे करना है वो भी मैंने यहाँ पे बता दिया, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट प्रश्न को हम देखते हैं। नेक्स्ट प्रश्न को और एक प्रश्न को देखते हैं। यहाँ पे एक प्रश्न है, पृथक करने की सामान्य विधियों के नाम दे। सो आपको ये प्रश्न इंपॉर्टेंट है, परीक्षा में आपको मिल ही जाएगा, ओके। दही से मक्खन, कल मैंने आपको बताया था, दही से मक्खन, समुद्री जल से नमक और नमक से कपूर। सो कौन सा विधि से हम इसको करते हैं? तो यहाँ पे उत्तर आपको मिल ही रहा होगा। सो दही से मक्खन बना के, बनाने के लिए अपकेंद्रण, ओके, अपकेंद्रण सेंट्रीफ्यूगेशन जिसको बोला जाता है। उसके बाद समुद्री जल से नमक निकालने के लिए वाष्पीकरण से हम समुद्र से, समुद्र के जल से नमक निकालते हैं। और नमक से कपूर, अगर नमक और कपूर को मिक्सअप करके रखा है तो उसमें से हम नमक और कपूर को कैसे कैसे अलग कर सकते हैं? ऊर्ध्वपातन से, जिसको हम सब्लिमेशन बोलते हैं। सो ये आपको क्वेश्चंस को आपको लिख लेना है, ठीक है। सो ये मैंने छोटा सा वीडियो बनाया है, इसके बाद हम आगे वाला प्रश्न को डिस्कस करेंगे। इसको आप अपने कॉपी में लिख लीजिए और जो भी डाउट होगा आप मुझे कॉमेंट करके बताइए, मैं उसके ऊपर में काम करके आपको दूंगा, ठीक है। सो अभी के लिए इतना ही। Thank you for watching, God bless you.